Good morning students, today we will study class 8, supplementary reader, It So Happened, the story, the open window, part 2. In part 1, हमने देखा था कि किस तरीके से Mr. Nuttal एक घर में आते हैं, उनको नर्वस की प्रॉब्लम है और वहाँ पर एक बच्ची, 15 अर्स की बच्ची जो है, उनको एक स्टोरी सुनाती है. तो आगे क्या होता है हमें देखते हैं इसमें, Mrs. Seppleton comes down at last and inadvertently confirms her niece story. और इसमें क्या होता है कि Mrs. Seppleton जो है, वो at last niece आ जाती है और जो न की भी niece ने कहानी सुना है, उसको confirm करती है. और जो Mr. Seppleton रहेंगे इस पार्ट में, वो जो host है, जो lady है, उनको अपने बारे में alignment means, अपने health के बारे में बताते हैं. तुरू दवी ओपन विंडो, he can see, see things that version his nerves. अब जो जो ओपन विंडो के कारण जो इनका nerves था, वो और भी जादा वर्स हो ब्या था, उनको और जादा प्रोब्लम्स हो रही थी. तो कहानी में क्या होता देखते हैं? वो क्या हुआ था, इसी साल मतब कहां गय थे, वो शूटिंग के लिए गय थे और आज तक वो वापस लोटे नहीं है, ऐसा करके कहानी सुनाती है वो उसको, और इतनी उसने कहानी को थोड़ी horror बना दी थी, कि वो खुद भी डर, मतब बिल्कुल डर गई थी है, खुद भी दर रही थी, वो शी ब्रोक अप विद लिटल शुटर मतब डर ना, इड़ वाज रिलीफ फिर रिलीफ टू फ्रेम्टम, और फ्रेम्टम कहा थे, वो जो लटकी थी, वो इस तरीके से कहानी सुना रही थी उनको horror की, तो फ्रेम्टम को थोड़ा रिलीफ वा जब उनकी जो हो गई करके और अपने लेट आने के लिए वो माफी मांगती है, I hope Vera, लड़की का नाम क्या था, Vera has been amusing you, she said, वो कहते है, Vera ने आपको बोर नहीं हो रही दिया होगा, और उसने आपको busy रखा होगा, she has been very interesting set, Frampton, Frampton कहते है कि नहीं, यह बहुत interesting है, उसने बहुत अच्छी बाते हैं, और वो बहुत interesting है, ऐसा करके उसके बारे में कहते है, I hope you don't mind the open windows at the Mrs. Appleton Briskley, वो कहते है, आपको यह खड़की open है, तो आपको कोई इससे फरक नहीं पढ़ रहा होगा, my husband and brothers will be home directly from the shooting, अब वो कहते है, मेरे husband और भाई जो है, वो अभी shooting से घर आने वाले है, and they always come in this way, और वो इसी रास्ते से वापस आते है, they have been out of the spine in the martial today, वो कहा गया हुए है, बाहर, spine means आप बोल सकते हैं, जैसे दलदल वाला इलाका है, उस तरफ वो लोग क्या करने गया है, waterboard, जो spine means, जो waterboards, जो martial area में रहते हैं, जो दलदल के area में रहते हैं, वहाँ वो शूटिंग करने गया है, और they have been out of the spine in the martial today, so they will make a fine mess over, और वो ऐसे दलदल वाले इलाके पर गया है, गिरा दलदल रहता जाँ पर, तो मिट्टी मिट्टी हो जाएगी, और वो जब घर आएंगे, तो mess means गंदा कर देंगे, पूरे जोई कारपेट सा वो गंदे हो जाएगे, so like you, man folk isn't it, और वो कहती है, ऐसा आदमी लोग अकसर करते है, अना, she rattled on the cheerfully about the shooting and the scarcity of the birds and the prospects for the duck in winter, अब वो बाते करने लगती है, क्या कहती है, she rattled में वो बातचित कर रही है, बहुत ही खुशोकी की बता रही है, शुटिंग के बारे में, और कि किस तरीके से आजकल birds की कमी हो गई है, और जो duck है, वो भी winter में बहुत मुश्किल से ही मिलते है, तो Frampton, it was all purely horrible, क्योंकि अभी वो लड़की ने भी पूरी ऐसी कहानी सुनाई थी, और वो लड़की ने तो कहा था कि वो बहुत साल पहले गय थे, और अभी तक return नहीं आया है, तीन साल पहले की बात कर रही थी वो तो Mr. Frampton के लिए ये बहुत ही horrible था, डरावना था, Frampton के लिए दिखे बैट के सुना रही है, वो लेड़ी आ गई है न, तो Frampton के लिए क्या था, purely, purely horrible, he made desperate but only the partial successful effort to turn the talk on to a less ghastly topic, he was conscious that his hostess was giving him only a fragment of her attention and her eye we are constantly staring past him to be the open window and the lawn beyond, it was totally an unfortunate coincidence that he should have paid his visit on this tragic anniversary, अब वो कहते हैं कि बैचारी वो तो बहुत डर गई है सब सुनके, Mr. Nurtle जो थे वो डर गए, वो बहुत कोशिच कर रहे थे, desperate बहुत ही कोशिच एफ़र्ट लगा रहे थे, कि कम से कम जो Mr. Sableton है वो भी पूरी वोई कहानी बता रही थी वो, तो वो बहुत बहुत कोशिच कर रहे थे, कम से कम, यह जो ghastly means बोला से डरावनी जो बाते हो रही है, यह कम से कम ना हो अभी है ना, और वो जी जानते थे कि उनकी hostess है, उनको कम attention दे रही है, उनका सारा ध्यान बाहर जो open window है, जो lawn के पस खिड़की है, सारा ध्यान उनका वही पे था, और यह बहुत uncertain ह हो गया, कि unfortunate हो गया कि मैं उसी दिन पहुंचा हूँ, जिस दिन ये tragic anniversary हुई थी, मत तक जिस दिन ये tragic हुआ था कि वो बाहर गया थे shooting पे और खना नहीं आया थे, तो वो ही दिन मैं यहाँ पर आया हूँ, ऐसा करके वो कहते हैं, the doctors agree in ordering me complete rest, और फिर ये बाचीत को change कर रहे ह हैं, कि ताकि ये horrible जो बाते हो रही थे, उससे थोड़े वो डरे हुए थे, तो वो उस चीज को टॉपिक को बदलना चाह रहे थे, तो वो बताते हैं अपने बारे में कि the doctor, the doctor agree in ordering me complete rest in absence of the mental excitement and avoidance of everything in the nature of the violent physical exercise, announced Frampton, who labored under the terribly whispered delusions that the total strangers and the chance acquittance are hungry for the least details of one's alignments and the informaties तो वो कहते हैं कि, मतलब वो बताते हैं कि doctor ने उनको कहा है कि आपको बिल्कुल complete rest लेना चाहिए और आपको कोई भी mental excitement नहीं चाहिए और जितना भी जो भी physical exercises है, physical violence जैसे ये सब जीज़े हैं, वो सबसे दूर रहना चाहिए फ्रेंटर्ण बताते हैं उनको अपने बारे में और वो बताते हैं कि मतलब who lived under the tolerably whispered delusions delusions means जो false impression किसी के बारे में गलत believe या thought हम जो रख लेते हैं delusions को बनते हैं that total strangers or the chance chance acquittance are hungry for the least details of the one's alignment और लोग क्या है जिसको हम जानते हैं जिसके बारे में नहीं जानते हैं उसके बारे में acquittance means अब हो सकते हैं परिचित हैं और are hungry for the least least detail of one's alignment और सब लोग उसके बारे में जो परिचित हैं उसके बारे में details जानना चाहते हैं उसके alignments means उसके health or relating to their health complaints or sickness के बारे में जानना चाहते हैं their cause and cure वो किस तरीके से क्या हुआ और कैसे ठीक होंगे सब जानना चाहते हैं no on the matter of the diet they are not so much in the agreement और यह जो उनके खानपन का है वो पूरा ही different है एक जसा नहीं है यह कहते हैं और यहाँ पर इस paragraph ही उन्होंने उनकी बीमारी के बारे में ही बताया है no said Mr. Seppleton in a voice which only replaced a yawn at last moment now Mrs. Seppleton जो थी उनको तो interest नहीं आ रहा था उनकी बात पर तो वो बोर हो के जिसे जमाई लेने लगते ना yawn करते हैं तो वो ऐसे जमाई लेते हुए no कह रहे थी then she suddenly brightened into the alert attention और अचानक से उनको एगदम ब्राइटन उनकी आके चमक उठी और वो एगदम attention में आ गई but not to what the fermentant was saying इसलिए attention पर नहीं आई कि जो fermentant कह रहे थे उस बात पर उनका attention नहीं आए था there were at last at last she cried they were at last यह देखो यह लोग आ गए शीक राइट जो से बुला उन्होंने just in time of 40 अपचाय के time पे and don't they look as if they are muddy up to the eyes और एगदम बिल्कुल उलो कैसे लग रहे हैं बिल्कुल muddy picture में सने हुए लग रहे हैं इस पीचर में आपको दिख रहा हुगा कि उनका attention पूरा वहाँ पर और तील नों आपको पीचे से आ रहे है तो फेंडम उनको देख रहे हैं Frampton shivered slightly and turned towards the knees with a look intended to convey the sympathetic comprehension the child was staring out through the open window with a dazed horror in her eyes Frampton जो थे अब देख लिया वो उनों ने भी देखा ये लेडी कह रहे हैं Frampton कि देखो वो वापस आगी तम चाय के समय पे ही वापस आ है तो फेंडम उनको तो कुछ और ही स्टोरी पता थी उनकी ने जो स्टोरी बताई थी कि वो तीन साल पहले ही चले गए ते आज के दिन वो आई ही नहीं वापस आभी था तो उनके लिए तो एक दम होरर वाली बात थी तो वो थोड़े शिवेड हो गया और डरे और फिर शिवेड करते हुए थोड़ा नीज की तरफ देखते हैं और ऐसा मैसुस हो रहा था जैसे कि वो उसके साथ सिंपयती दिखा रहे हैं कि मतलब जो नीज विट लुक इंटेंडेंट टू कन वेदा सिंपयती उनको सिंपयती दिखाने के की वे में उन्होंने उसके तरफ नीज की तरफ देखा देखा दा चाइल वास्टेरिंग आउट थू दा ओपन विंडो विद गैज और इन हर आइस अप जो लड़की थी वो भी खिड़की की तरफ देख रही थी ओपन विंडो की तरफ इदम होरर वे में डरी हुई है ना डरी हुई देख रही थी इन चील शॉक अफ दे नेम लेस्फियर फ्रेम्टम संग रॉंड हिन इस सीट और वो जो फ्रेम्टम थी वो भी डरे वे और उसी डिरेक्शन में वो भी पीछे की और देखते है ना यहां देख रहा आप यह इनको बैटे वे और यह पीछे की तरफ देख रहे हैं इन डिपेंडिंग त्युलाइट थी फिगर्स वे और वाकिंग अक्रॉस देख रहे हैं कि तीन लोग वहां से अंदर की और मलान की तरफ आ रहे हैं गण्श नेके पास देनों के पास का था गंस था एंड गांट वाद चुलाइट फिट वाइचनली खॉड़ था विटार फेंड गांडिंग पास वितने हांट में विपाद था उसके ऌट में गांड था वाइट कोट था उसके शूलडर पे जो उन्होंने बतायाए ही था यह न, a tired brown, a tired brown spaniel kept close at their hills और उनके पास रूका ब्राउन डॉक, थाना, spaniel, इसका नाम था, वो भी उनकी hills के पास, पैरों के पास आ रहा था noiselessly, they neared the house, अब वो धीरे-धीरे, घर की तरफ आ रहे थे, and they, and then a horse young voice chant in out the dusk, और कुछ rough सी आवाज, horse means rough सी आवाज, आवाज आ रहे थी, शाम को, कैसे, I say, Britry, why do you bond, वो जो गाना गा रहे थे, no, look, वो ही गाना फिर से सुनाई दिया, तो यह part two था, अब इसके आगे देखते हैं, अब part three में क्या होता, देखते हैं, what else can Fremton do but, do but be tough, has to retreat, अब Fremton क्या करेंगे, क्या वहाँ से बिलकुल भाग सकते हैं, had he seen a, क्या, क्या, उन्हें ने घोस देख लिया, भूत देख लिया, देखते हैं इस स्टोरी में, आगे, Fremton grabbed wildly at his stick and hat, और अपने जल्दी से उन्होंने हर बढ़ाट में बिलकुल अपने stick और hat को लिया, the hall door, the gravel drive and the front gate, where the dimmy noticed stages in his headlong retreat, और वो जदी से दरवाजा पुला था, वो उदर की और से जाने लगे, a cyclist coming along the road had to run into the hedge to avoid the imminent collision, और जो एक cyclist में आ रहा था, cyclist आ रहा था, cyclist लाते वे, उसको क्या हुआ, अपना cycle को रोकना पड़ा, क्योंकि ये इतनी हरबड़ी में दोड़ रहे थे, कहीं कि imminent means unavoidable incident को, ये टक्रावा, collision means टक्राना, तो उसको रोकने के लिए कहीं टक्करना हो जाए, तो उसको अपनी cycle को रोकना पड़ा था, here we are my dear, said the bearer of his white macintos, coming in through the window, अब वहां से जो आए, सब कोई विंडो से अंदर आए, और जो और से, यहां हम आ गए है, who was the who, bolted out as we came up, और ये कौन था, जो हम अंदर आए, तो बहार चला गया, most extraordinary man, वो थी एक अच्छा आदमी था, Mr. Nuttall, said Mrs. Seppleton, he would only talk about his illness, वो खाली अपनी बिमारी के बारे में बात कर रहा था, and that is of without word of goodby or apology, when you arrived, और बीना कुछ बोले या, goodby या, sorry बोले बीना ही, वो यहां से चला गया, one would think he had seen, ऐसा लग रहा, जैसे उन्हों से ने भूद देख लिया, I accept, it was, it was the sapnil, said the knees can't be, बड़ी प्यार से कह रही है, He told me he had a horror of dogs, उन्हों ने मुझे बताया था कि उनको तो कुटो से डर लगता है, He was once hunted into the cemetery somewhere on the banks of gangs by pack of dogs and had to spend the night in a newly dug grave with the creatures of snarling and grinning and forming just above him, enough to make anyone lose their nerve, कहती है, कि एक पर मुझे उन्होंने बताया कि मेरे पीछे क्या होगा थे, symmetry side में क्या हुआ था, कि कुटे, पुरे कुटों का कुछ जो pack of dogs, gangs था, वो उनके पीछे लग गया था और इसके वज़े से उनको कहा, ग्रेवल में इसाब बोल सकते एक जो नई कबर बनी थी, उसके पाथ उनको पुरी रात गुजाननी पड़ी थी, अजीब अजीब जैसे कबर होगा, कबरेसान होता हुआ, कैसे अजीब से सन्नाटे की आवाज आती है, कहीं पर गुरानी की आवाज आ रही थी, कहीं पर एक पड़ती है, यह काफी एगुजानी कोई भी ऐसी तहरी के से हालात में, किसी कभी नर्वस ब्रेक्डाउन हो जाएगा, किसी कभी नर्वस इसनर कराब हो जाएगा, जो जो उनका था, Mr. Nuttal का, इस थारीके से सुनाती ही, कहानी सोचो, कि नीज ने उनको कितना, कहानी को उन इसने दो कहानिया बना लिए लड़की ने है, ना, Romance at a short notice was her speciality, क्या मतलब होता, देखिए, Finding Occasion for Fun and Enjoyment, कुछ न कुछ धूंड लेना, किसी fun के लिए, किसी enjoyment के लिए, कभी न, जब भी possible, मतलब, खुशी के लिए, fun के लिए, enjoyment के लिए, रास्ता दूंड लेना, किस की speciality थी लड़की की, देखो, उसने दो कहानी बना लिए, बैचे-बैचे, हाना, तो इस तरीके से उसकी speciality थी, हाना, वो special है, speciality किस में वो, Romance at short notice means, Finding Vocation for Fun and Enjoyment, तो ये थी कहानी, और इसे लिखा था, Saki H.H. Mundur ने लिखा है, आप इसे read out कीजेगा,